आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल nawendu classes hindi में। इस वीडियो में हम आपको भौतिकी विज्ञान का 12th bihar board परीक्षा 2019 के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का व्याख्या सहित उत्तर सिखाएंगे। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, हम सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का आपको पूरे व्याख्या के साथ उत्तर देंगे ताकि आपको उसको याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप उसको समझ जाएंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, आप देख सकते हैं यहाँ पे पहला प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र वेक्टर बी में अवस्थित वेक्टर एम चुंबकीय आघूर्ण वाले धारा पास यानी करंट लूप द्वारा अनुभूत बल आघूर्ण टॉ का मान होगा। आप पढ़े होंगे चुंबकीय क्षेत्र में रखे गए किसी चुंबकीय द्विध्रुव जिसका चुंबकीय आघूर्ण वेक्टर एम हो, उस पर लगने वाले बलाघूर्ण का फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा tau is equal to M B sine theta. आप अगर यहाँ पे हम एन कैप से मल्टीप्लाई कर दे तो यहाँ पर वेक्टर दे सकते हैं। आप पढ़े हुए हैं A cross B is equal to A B sine theta होता है, A cross B is equal to A B sine theta N cap होता है। तो A B sine theta N cap is equal to A cross B हो जाएगा। तो इस हिसाब से M B sine theta N cap is equal to vector M cross vector B हो जाएगा। तो बताइए vector tau is equal to formula हो जाएगा vector M cross vector B. तो इसलिए इसका जो ऑप्शन होगा आंसर वो पहला नंबर ए नंबर आंसर सही आंसर होगा। अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दो पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन है कि अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति शून्य होती है, अनंत होती है, चुंबकीय क्षेत्र पर निर्भर करती है, स्थिर होती है। आप देख सकते हैं कि हमने एक आपको फॉर्मूला सिखाया था, आप एक फॉर्मूला सीखोगे mu R is equal to one plus chi M. Chi M जो है चुंबकीय प्रवृत्ति है, म्यू आर जो है आपेक्षिक चुंबकशीलता है। तो आप देख सकते हैं chi M is equal to हो जाएगा म्यू आर माइनस वन। आपने पढ़ा है कि अनुचुंबकीय पदार्थ की आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से अधिक होती है, लौह चुंबकीय पदार्थ की आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से बहुत अधिक होती है और प्रतिचुंबकीय पदार्थ की आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से छोटी होती है। तो आप देख सकते हैं अगर आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से अधिक हम कोई भी वैल्यू जैसे 1.7 ले लेते हैं, इसमें से अगर ये 1 हम लोग घटाएंगे तो ये आएगा 0.7, यानी किसी अनुचुंबकीय पदार्थ के चुंबकीय प्रवृत्ति का वैल्यू जो है एक स्थिर वैल्यू होता है, कांस्टेंट वैल्यू होता है। तो इसलिए हम लोग ए पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन पर। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन है कि आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक क्या होता है। आप लोग पढ़े हुए हैं पृष्ठ आवेश घनत्व बराबर, पढ़े हुए हैं कि आवेश घनत्व बराबर पृष्ठ आवेश घनत्व बराबर आवेश बाई क्षेत्रफल। तो इस हिसाब से आवेश का मात्रक हो गया कूलाम और क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर। तो पृष्ठ आवेश घनत्व का मात्रक हो जाएगा कूलाम पर मीटर स्क्वायर। तो ये ऑप्शन जो है, पहला ऑप्शन जो है सही ऑप्शन होगा, कूलाम पर मीटर स्क्वायर। तो अब हम लोग इसके आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चार पे। यहाँ पर लिखता है कि एन अपवर्तनांक तथा ए प्रिज्म कोण वाले पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण होता है। हम लोग पढ़े हुए हैं कि किसी प्रिज्म से प्रकाश किरण के विचलन कोण का formula delta is equal to होता है A into mu minus one, लेकिन यहाँ पर अपवर्तनांक को म्यू से सूचित न करके एन से सूचित किया गया है, तो इस हिसाब से formula A into N minus one हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सही आंसर जो है वाला ऑप्शन जो है ये सही आंसर है।
बी
अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच पे। हमसे पूछा गया है कि जितने समय में किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ या रेडियो एक्टिव पदार्थ की राशि मात्रा अपने प्रारंभिक मान से आधी हो जाती है उसे कहते हैं। ये तो परिभाषा ही में ही हम लोग पढ़े हुए हैं कि जितने समय में किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ की मात्रा आधी हो जाती है उसे अर्ध जीवन काल या अर्ध आयु कहते हैं। तो इसलिए इसका आंसर सही जो आंसर है बी नंबर आंसर सही है,
सही है।
इसलिए इसका बी नंबर आंसर सही आंसर होगा। तो चलिए अब हम लोग इससे आगे बढ़ेंगे और अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छः पे। आप देख सकते हैं हमसे यहाँ पे पूछा गया है निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। कांच का अपवर्तनांक जो है एक दशमलव पाँच के करीब होता है, पानी का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन होता है, हम लोग पढ़े हुए हैं। लोहा जो है एक अपवर्तक माध्यम है नहीं तो इसका तो अपवर्तनांक होगा नहीं। हीरा का आप एक फॉर्मूला और यहाँ पे पढ़े होंगे कि हीरा का क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण जिसे सी से सूचित करते हैं, चौबीस डिग्री से सत्ताईस डिग्री के आसपास होता है। कांच का क्रांतिक कोण, कांच, कांच का क्रांतिक कोण बयालीस डिग्री के आसपास होता है। एक फॉर्मूला हम लोग पढ़े थे mu is equal to one by sine C, mu is equal to sine C formula पढ़े हुए हैं। तो आप देख सकते हैं जिसके क्रांतिक कोण का मान ज़्यादा होगा उसके साइन का वैल्यू भी ज़्यादा होगा, और साइन का वैल्यू ज़्यादा होगा तो उसका अपवर्तनांक कम होगा। तो क्रांतिक कोण जो है, कांच का क्रांतिक कोण ज़्यादा होता है, तो क्रांतिक कोण इसका ज़्यादा है तो इसका वैल्यू साइन सी का इसका वैल्यू ज़्यादा होगा, जिसके कारण इसका अपवर्तनांक कम होगा। लेकिन आप देख सकते हैं हीरा का क्रांतिक कोण 24 डिग्री, 26 डिग्री, 27 डिग्री का अराउंड होता है, तो क्रांतिक कोण इसका कम है, जिसके कारण इसके साइन का वैल्यू कम होगा, और साइन का वैल्यू कम होगा तो इसका अपवर्तनांक जो है ज़्यादा होगा। तो सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक पानी और कांच में कांच का है, लेकिन कांच से भी ज़्यादा अपवर्तनांक हीरा का है, इसलिए इस पूरे चा, चारों मटेरियल में सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक रखने वाला जो पदार्थ होगा वो पदार्थ होगा हीरा। तो ऑप्शन सही होगा डी नंबर। अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पे।
यहाँ पर आप देख सकते हैं टेन माइक्रोकुलाम और माइनस टेन माइक्रोकुलाम के दो बिंदु आवेश वायु में 40 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे गए हैं। इनका इस निकाय की विद्युतीय स्थिति ऊर्जा निकालनी है। हम लोग पढ़े हुए हैं कि अगर एक आवेश Q1 हो और एक आवेश Q2 हो और R दूरी पर हो हवा या निर्वात में, तो इसके विद्युतीय स्थिति ऊर्जा का फॉर्मूला हम लोग पढ़े हुए हैं one by four pi epsilon naught Q one Q two by R होता है। तो आप देख सकते हैं इसके जगह पे लिख सकते हैं नौ गुने दस के पावर नौ और यहाँ पे Q1 के जगह पे लिख सकते हैं दस माइक्रोकुलाम, माइक्रो है तो दस के पावर माइनस छः कुलाम इन टू एक है माइनस दस माइक्रोकुलाम तो उसके जगह पे माइनस दस माइक्रो तो दस के पावर माइनस छः कुलाम। विद्युतीय स्थिति ऊर्जा या कोई भी स्थिति ऊर्जा धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होती है, इसलिए यहाँ पे चार्ज का जो भी चिन्ह है वो भी हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला में लिखेंगे। 40 सेंटीमीटर है, देखिए यहाँ पे दूरी के जगह पे हम लोग 40 लिखेंगे और सेंटी बोलते हैं 10 के पावर माइनस दो को, तो इतना मीटर। अब देखिए इसी को सॉल्व कर लेना है, तो आप देख सकते हैं और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा minus two point two five joule, इसलिए सही जवाब जो है सी नंबर होगा यहाँ पे। अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ पर। अब हम लोग बात करेंगे एट नंबर क्वेश्चन पे। यहाँ पे कहता है कि सूर्य के प्रकाश का स्पेक्ट्रम होता है। हम लोग सूर्य प्रकाश का स्पेक्ट्रम पढ़े हुए हैं। सात रंग के कलर होते हैं, सात रंग के कलर का बैंड मिलता है, पट्टा मिलता है और वो सतत होता है, लगातार होता है, तो रेखीय स्पेक्ट्रम नहीं होता है। सूर्य का स्पेक्ट्रम काली पट्टी यानी ब्लैक बैंड का स्पेक्ट्रम नहीं होता है, काली लाइन का स्पेक्ट्रम ब्लैक लाइन स्पेक्ट्रम भी नहीं होता है, ब्लैक बैंड स्पेक्ट्रम भी नहीं होता है, ब्लैक पट्टी वाला स्पेक्ट्रम भी नहीं, इसलिए सही आंसर होगा सतत स्पेक्ट्रम। विबजियोर कलर का स्पेक्ट्रम होता है V I B G Y O R, यानी violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. और ये जो कलर के बैंड मिलते हैं ये लगातार मिलते हैं, एक दूसरे से सटे हुए मिलते हैं, इसलिए इसका स्पेक्ट्रम जो है सतत स्पेक्ट्रम होता है। सही जवाब होगा ए। अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पे। ये एक सैद्धांतिक क्वेश्चन है। आयाम मॉड्यूलेशन इंडेक्स जो है, आयाम मॉड्यूलेशन सूचकांक जो है उसका वैल्यू जीरो से वन के बीच होता है। ये आपको थ्योरी के दौरान ही पढ़ाया गया है, तो इसका हम लोग बी नंबर आंसर पे क्लिक करेंगे। अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस पे। आप देख सकते हैं कि हम लोग पढ़े हुए हैं विद्युतीय शक्ति P is equal to V I, तो जानते हैं V और I is equal to पढ़े हुए V by are, तो इसका आंसर हो जाएगा V square by are, तो सही जवाब होगा सी नंबर। अब हम लोग बात करेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे। यहाँ पर कहता है कि दो लेंस जिनकी क्षमता माइनस पंद्रह डायोप्टर और पाँच डायोप्टर है, इन दोनों लेंसों को समायोजित किया गया है, तो इनको समायोजित फोकस दूरी निकालना है, तब जबकि दोनों लेंस जो है संपर्कित लेंस है। तो आप पढ़े हुए हैं दो संपर्कित लेंसों का फोकस दूरी का फॉर्मूला पढ़े हैं, one by F is equal to one by F one plus one by F two. अब पावर का भी फॉर्मूला पढ़े हैं, P is equal to P one plus P two. P one के जगह पे माइनस पंद्रह डायोप्टर और पी टू के जगह पे लिखेंगे हम लोग प्लस पाँच डायोप्टर, तो ये हो जाएगा माइनस दस डायोप्टर। लेकिन आप जो माइनस दस डायोप्टर निकाले ये समतुल्य शक्ति हुआ, लेकिन हमसे समतुल्य फोकस दूरी पूछा गया, तो समतुल्य फोकस दूरी बराबर आप देख सकते हैं P is equal to minus दस डायोप्टर आया है, तो बताइए फोकस दूरी बराबर वन बाई पी बराबर वन बाई माइनस दस इज इक्वल टू माइनस, ये आप जानते हैं कि मीटर में होता है, कभी भी पावर निकालने के लिए फोकल लेंथ जो लिखा जाता है वो मीटर में लिखा जाता है, तभी डायोप्टर जो है उसका मात्रक आता है। तो यहाँ पे मीटर में है तो वन बाई दस, तो यहाँ पे hundred into one by ten centimetre हो जाएगा। तो ये आप जब कैंसिल करेंगे यहाँ पे तो ये आएगा माइनस टेन सेंटीमीटर। तो सही आंसर जो है बी नंबर आंसर जो है सही आंसर होगा। अब हम लोग बात करेंगे बारह नंबर क्वेश्चन पे। देखिए अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह पे। यहाँ कहता है बेलनाकार लेंस का व्यवहार किया जाता है आंख के किस दोष को दूर करने के लिए किया जाता है। तो देखिए एक शब्द आपको याद रखना है, दूना। दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस और निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस। तो आप देख सकते हैं निकट दृष्टि दोष है तो अवतल लेंस, दूर दृष्टि दोष है तो उत्तल लेंस। जरा दृष्टि दोष है जिसमें दूर और निकट दोनों देखने में दिक्कत होता है तो इसको द्विफोकसी लेंस, बाईफोकल लेंस यूज करते हैं, बुढ़ापे का रोग है यह। लेकिन एस्टिग्मेटिज्म जिसमें क्षैतिज और अथवा उदग्र वस्तु देखने में दिक्कत, दिक्कत होती है, परेशानी होती है, तो इसमें बेलनाकार लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि हम सही जवाब जो है इसका सी नंबर होगा। हमसे पूछा गया था कि बेलनाकार लेंस किस दृष्टि दोष में यूज किया जाता है, तो हम लोग इसका जवाब लिखेंगे एस्टिग्मेटिज्म, इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में इसको अबिंदुकता बोलते हैं। अब हम लोग बात करेंगे प्रश्न संख्या तेरह पे। किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर यदि प्लस क्यू आवेश रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाला विद्युतीय फ्लक्स होता है। हम लोग गॉस थ्योरम में पढ़े हुए हैं कि यदि क्यू आवेश हो और ये किसी गोला के अंदर हो तो इस बंद तल से गुजरने वाला कुल फ्लक्स, गॉस के नियम से हम लोग जानते हैं कुल फ्लक्स अंदर के आवेश का वन बाई इप्सिलॉन नॉट होता है। तो हमसे यही पूछा तो गया था कि किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर अगर क्यू आवेश रख दिया जाए तो कुल फ्लक्स कितना बराबर होगा, तो कुल flux Q by epsilon naught के बराबर होगा, यानी इसका सही जवाब होगा बी नंबर। अब हम लोग बात करेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन पे। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र बी एच में यदि किसी चुंबकीय सुई के दोलन की आवृत्ति एन हो तो हम लोग पढ़े हुए हैं कि यदि कोई छड़ चुंबक या चुंबकीय सुई या चुंबकीय द्विध्रुव चुंबकीय क्षेत्र बी में अगर दोलन करता है, एस एच एम गति करता है, सरल आवर्त गति करता है, तो उसकी आवृत्ति का फॉर्मूला हमने आपको पढ़ाया हुआ है, एफ इज इक्वल टू होता है one by two pi Root under M B by I. लेकिन यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, बल्कि अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बी एच है। तो यहाँ पे एम बी के जगह पे बी एच हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं F is directly proportional to इस फार्मूला से रूट अंडर बी एच हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को एफ ना बोलकर एन बोले हुए हैं। तो देखिए N directly proportional to N समानुपाती होगा रूट अंडर बी एच। आप देख सकते हैं यह कहीं भी ऑप्शन नहीं है, तो दोनों तरफ स्क्वायर कीजिए तो ये हो जाएगा N square directly proportional to B H. तो आप देख सकते हैं कि कौन ऑप्शन सही होगा। फ्रीक्वेंसी को एन से भी सूचित करते हैं और एफ से भी सूचित करते हैं। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी के लिए एफ न देकर एन दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि सही रिलेशन क्या होगा, एन स्क्वायर समानुपाती होगा बी एच का, यानी बी नंबर आंसर जो है सही होगा। अब हम लोग बात करेंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे। यहाँ पे कहता है कि प्रकाश के रंग का क्या कारण है। किसी खास रंग का प्रकाश, जैसे हरा रंग का प्रकाश हो या नीला रंग का प्रकाश हो, किसी भी अपवर्तक माध्यम से गुजरता है तो उसका वेग बदल जाता है, उसका आयाम बदल जाता है, उसका कला बदलता है, लेकिन उसकी आवृत्ति में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि आवृत्ति ही उस प्रकाश के रंग के रंग की पहचान होती है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन जो होगा ए नंबर होगा। किसी बिंदुवत स्रोत से परिमित दूरी पर तरंगाग्र होता है। हमसे यहाँ पे पूछा गया है कि किसी बिंदुवत स्रोत से परिमित दूरी पर तरंगाग्र होगा। तो देखिए एक बिंदुवत स्रोत है, आप जानते हैं कि बिंदुवत स्रोत से जो प्रकाश किरणें निकलेंगी वो किरणें अपसारी किरणें होंगी। आपने एक चीज़ और पढ़ा है कि तरंगाग्र जो होता है प्रकाश किरणों पर लंबवत होता है। तो जब किरणें ऐसी हैं तो तरंगाग्र जो है इस तरह का होगा, इस पर लंबवत, आप देख सकते हैं। हमसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है किसी बिंदुवत स्रोत से, देखिए हमने बिंदुवत स्रोत लिया है परिमित दूरी पे। परिमित दूरी इसलिए कहा गया है कि काफ़ी अधिक दूरी जाने के बाद यही जो गोलीय तरंगाग्र है यह इसकी त्रिज्या बढ़ते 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 यह कैसे तरंगाग्र की तरह बिहेव करने लगेगा, समतल तरंगाग्र की तरह। तो अगर आप अनंत दूरी पर जाएंगे तो यह समतल तरंगाग्र हो जाएगा, लेकिन किसी बिंदु स्रोत से अगर आप परिमित दूरी पर रहेंगे तो यह जो तरंगाग्र होगा वो कैसा होगा, गोलीय होगा। तो इसका सही जवाब होगा ए नंबर, किसी बिंदुवत स्रोत से परिमित दूरी पर का जो तरंगाग्र होता है वो गोलीय तरंगाग्र होता है। अब हम लोग बात करेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन पे। आप देख सकते हैं यहाँ पर कहता है कि साठ वाट और चालीस वाट के दो बल्ब हैं जो कि श्रेणी क्रम में जोड़े गए हैं, तो उनकी सम्मिलित शक्ति क्या होगी। तो देखिए हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा है, P is equal to V square by R। तो R is equal to हो जाएगा V square by P। तो जो पहला बल्ब है उसका प्रतिरोध R one is equal to V square by P one हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं we square अब बाई पी वन के जगह पे हम लोग लिखेंगे sixty, R one is equal to. इसी तरह से दूसरे बल्ब का प्रतिरोध R two is equal to V square by P two, तो ये हो जाएगा we square by forty.
अब आप देख सकते हैं कि दोनों बल्ब जो है श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, तो इनका जो इक्विवेलेंट प्रतिरोध होगा, जो समतुल्य प्रतिरोध होगा, R equivalent is equal to R one plus R two होगा। तो ये देखिए आर वन के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, वी ए स्क्वायर बाई सिक्सटी, और यहाँ पे are to के जगह पे क्या लिखेंगे, वी ए स्क्वायर बाई फोर्टी। आप देख सकते हैं कि यह इक्विवेलेंट यानी समतुल्य प्रतिरोध है, लेकिन हमसे समतुल्य शक्ति पूछी गई है। तो आप देख सकते हैं कि आर जैसे यहाँ पे R one is equal to V square by P one है, तो उसी तरह से R equivalent is equal to हो जाएगा V square by P equivalent. तो वन बाई यहाँ पे वी स्क्वायर आप देख सकते हैं, यहाँ भी वी स्क्वायर है, यहाँ भी वी स्क्वायर है, यहाँ भी वी स्क्वायर है, तो इधर कॉमन लेके वो कैंसिल हो जाएगा। तो one by P equivalent is equal to हो जाएगा वन बाई सिक्सटी और प्लस वन बाई फोर्टी। तो हमसे पूछा गया था समतुल्य शक्ति बतावे, तो देखिए ये एलसीएम लेंगे तो ये आपको आएगा यहाँ पे वन ट्वेंटी, ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा थ्री, तो ये इक्वल में हो जाएगा five by one twenty one by P equivalent. तो ये P equivalent is equal to हो जाएगा वन ट्वेंटी बाई फाइव, तो ये कैंसिल करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी फोर वाट। तो यहाँ पे हमसे पूछा गया था कि साठ वाट और चालीस वाट के दो बल्ब श्रेणी क्रम में जोड़े गए हैं तो उनकी सम्मिलित शक्ति होगी, तो सही जवाब होगा डी नंबर चौबीस वाट। देखिए यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि यदि किसी ऊंचाई ट्रांसफार्मर के प्राथमिक एवं द्वितीयक में क्रमशः एन वन और एन टू लपेटे हों तो हम लोग पढ़े हुए हैं ऊंचाई ट्रांसफार्मर यानी स्टेप अप ट्रांसफार्मर। आप जानते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर जो होता है उसके द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली के फेरों की संख्या से अधिक होती है। तो सही जवाब बी नंबर होगा, एन टू बड़ा होगा एन वन से। अब हम लोग बात करेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन पे। हमसे कहता है कि ताप बढ़ने से किसी अर्धचालक का विशिष्ट प्रतिरोध, आप पढ़े हुए हैं कि अर्धचालक जो होते हैं उनके चालन पट्टी, यहाँ पे देख सकते हैं चालन पट्टी और यहाँ पे संयोजी पट्टी, चालन पट्टी और संयोजी पट्टी के बीच पतला सा फॉरबिडन गैप होता है अर्धचालक के। जब अर्धचालक का ताप बढ़ाते हैं तो चालन पट्टी में संयोजी पट्टी से कुछ इलेक्ट्रॉन ऊर्जा पाकर चले जाते हैं, जिससे फ्री इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है। मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ने के कारण इसकी चालकता बढ़ती है लेकिन प्रतिरोधकता घटती है। तो हमसे सवाल पूछा गया था कि ताप बढ़ने से किसी अर्धचालक की प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध घटता है, तो हम लोग लिखेंगे घटता है।
अब हम लोग बात करेंगे 20 नंबर क्वेश्चन पे। कहता है कि वैद्युत द्विध्रुव के निरक्षीय स्थिति में विद्युतीय विभव का व्यंजक होता है। आप पढ़े हुए हैं कि वैद्युत द्विध्रुव के निरक्षीय स्थिति में विद्युतीय विभव का वैल्यू शून्य होता है, क्योंकि आप पढ़े होंगे कि यह जो द्विध्रुव है वैद्युत द्विध्रुव में एक, एक पॉइंट पे माइनस क्यू और दूसरे पॉइंट पे उतने ही परिमाण का प्लस क्यू आवेश है। और निरक्षीय स्थिति में आप देखेंगे तो यहाँ से दूरी और यहाँ से दूरी सेम होगी, तो इस माइनस क्यू के कारण यहाँ का विभव वी वन और प्लस क्यू के कारण यहाँ का विभव वी टू दोनों परिमाण में समान होंगे और प्रकृति में विपरीत होंगे, जिसके कारण यहाँ पे कुल विभव जब हम लोग निकालेंगे तो हम लोग को शून्य आएगा। तो किसी विद्युतीय द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में विभव जो होता है वो शून्य होता है। डी नंबर सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है कि एल आर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है। देखिए हम लोग पढ़े हुए हैं एल सी आर परिपथ का शक्ति गुणांक हम लोग पढ़े हुए हैं cos phi is equal to R by root under R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। ये एल सी आर परिपथ का है, लेकिन आज हम लोगों से एल सी आर परिपथ का नहीं पूछा गया है, एल आर परिपथ का, यानी सी वाला जो ऑप्शन है इसको इसमें से हटा देंगे हम। सी वाला ऑप्शन को जब हटाएंगे तो इसका जवाब देखिए क्या हो जाएगा, R by root under R square, और चूंकि एल आर है तो एल और आर को रखना है, सी वाले को नहीं रखना है, एक्सी को नहीं रखेंगे तो ये प्लस हो जाएगा एक्सएल स्क्वायर। आप जानते हैं एक्सएल बराबर होता है ओमेगा एल, ये आपको पढ़ाया हुआ है चैप्टर में। तो देखिए इसका जवाब क्या हो जाएगा, R by root under R square और यहाँ पे एक्सएल स्क्वायर है वहाँ हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर। तो आप देख सकते हैं कौन सा जवाब यहाँ पे सही होगा, R by root under R square plus omega square L square, R by root under R square plus omega square L square, यानी सही जवाब बी नंबर जवाब सही जवाब होगा। यहाँ पे 22 नंबर क्वेश्चन कहता है कि एक उत्तल लेंस है जिसका अपवर्तनांक 1.5 है, इसको पानी जिसका अपवर्तनांक 1.33 में डुबाया जाता है तब यह व्यवहार करता है। मैं आपको बताऊं कि हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े हैं, one by F is equal to one mu two minus one into one by R one minus one by R two, ये लेंस मेकर्स फार्मूला है। तो ये देखिए वन म्यू टू क्या हो जाएगा, mu two by mu one, अब minus one into one by R one अब minus one by R two, ये इक्वल में हो जाएगा mu two minus mu one अब by mu one into one by R one अब minus one by R two. आप देख सकते हैं कि यह लेंस है, लेंस के माध्यम का अपवर्तनांक म्यू टू है और लेंस के चारों तरफ जो माध्यम है उसका अपवर्तनांक म्यू वन है, इधर भी म्यू वन और इधर भी म्यू वन। तो देखिए लेंस का अपवर्तनांक जो है 1.5 है और इसके चारों तरफ जो माध्यम है पानी उसका अपवर्तनांक जो है 1.3 है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, 1.5 माइनस एक दशमलव तीन बाई एक दशमलव तीन, इस फार्मूला के अकॉर्डिंग हम लिख रहे हैं I into one by R one minus one by R two. आप देख सकते हैं कि लेंस कौन सा था, उत्तल लेंस था।
और यहाँ पे एक दशमलव पाँच में से एक दशमलव तीन घटा रहे हैं, यानी कि जो भी वैल्यू आएगा वो धनात्मक वैल्यू आएगा, यानी लेंस के फोकस, फोकस में कोई अंतर नहीं आएगा। फोकस पहले से भी धनात्मक था और पानी में डुबाने के बाद भी धनात्मक रहेगा, यानी वो उत्तल लेंस बिल्कुल उत्तल लेंस की तरह ही व्यवहार करेगा। अगर यहाँ पे फोकस का वैल्यू निगेटिव में आता तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं उत्तल लेंस जो है अवतल लेंस की तरह व्यवहार करेगा, लेकिन यहाँ पे उत्तल लेंस उत्तल लेंस की तरह ही व्यवहार करेगा, क्योंकि यहाँ पे एक दशमलव पाँच में से एक दशमलव तीन घटाएंगे तो जो वैल्यू आएगा वो पॉजिटिव में आएगा, यानी लेंस के प्रकृति में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेंस उत्तल है तो पानी में डुबाने के बाद भी उत्तल की तरह ही व्यवहार करेगा, इसलिए सही जवाब ए नंबर होगा। अब हम लोग बात करेंगे तेईस नंबर क्वेश्चन पे, विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा होती है। हम लोग पढ़े हुए हैं विद्युत चुंबकीय तरंगों के परिभाषा के दौरान ही, जैसे ये अगर विद्युतीय क्षेत्र है और आप जानते हैं कि विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युतीय क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के लंबवत दिशाओं में कंपित होते हैं। विद्युतीय और चुंबकीय क्षेत्र जो है एक दूसरे के लंबवत दिशाओं में ज्यावक्रीय रूप से परिवर्तित होते हैं और इसके कारण जो विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न होती है वो तरंगें विद्युतीय और चुंबकीय दोनों क्षेत्रों पे लंबवत दिशा में चलती हैं और इस विद्युत चुंबकीय तरंग के वेग की दिशा जो है विद्युतीय और चुंबकीय क्षेत्रों के लंबवत यानी इनके दोनों के क्रॉस प्रोडक्ट के डायरेक्शन में होती है। तो सी की दिशा आप देख सकते हैं vector E cross vector B के दिशा में होती है, जिसको आप राइट हैंड थंब रूल या राइट हैंड स्क्रू लॉ से निकाल सकते हैं। तो सही जवाब होगा vector E cross vector B के समांतर या उसके दिशा में होती है विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण की दिशा। तो सही जवाब जो है डी नंबर होगा। अब हम लोग बात करेंगे चौबीस नंबर क्वेश्चन पे। कहता है आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है। हम लोग पढ़े हुए हैं कि एमीटर का प्रतिरोध निम्न होता है, लेकिन जो आदर्श एमीटर पर होगा उसका प्रतिरोध एकदम निम्न होगा, निम्न होगा और वो एकदम निम्न वैल्यू जो होगी वो शून्य होगी। हम लोग पढ़े हुए आदर्श एमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है तब जबकि आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है, लेकिन हमसे आदर्श एमीटर का पूछा गया है तो सही जवाब होगा ए नंबर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कहता है समान समायोजन के लिए खगोलीय दूरबीन के आवर्धन क्षमता का व्यंजक। सामान्य समायोजन कहते हैं जब अंतिम प्रतिबिंब किसी दूरबीन द्वारा अनंत पे बनता है तो उसको सामान्य समायोजन कहते हैं। और उसके लिए हम लोग पढ़े हुए हैं कि किसी दूरबीन के सामान्य समायोजन के लिए आवर्धन क्षमता का formula minus F O by F E होता है। तो यहाँ पे सही जवाब ए नंबर होगा minus F O by F E. पच्चीस नंबर क्वेश्चन, छब्बीस नंबर क्वेश्चन कहता है, छब्बीस नंबर क्वेश्चन कहता है डायनेमो के कार्य सिद्धांत आधारित है। हम लोग पढ़े हुए हैं कि डायनेमो जो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो यहाँ पे हम लोग बी नंबर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर 27 नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में यदि धारा आई हो और वोल्टेज के बीच का कलांतर फाई हो तो धारा का वाटहीन घटक होता है। हम लोग पढ़े हैं वाटलेस धारा या वाटहीन धारा के लिए पी ए भी बराबर जीरो होता है, क्योंकि वाटहीन धारा वह धारा है जिसमें ऊर्जा का खपत शून्य होता है। ऊर्जा का खपत शून्य होने के कारण विद्युतीय शक्ति का वैल्यू जीरो होता है। पी ए वी का फॉर्मूला हम लोग पढ़े हैं, I naught E naught by two into cos phi I is equal to zero. तो cos phi is equal to zero is equal to cos ninety degree, तो phi is equal to ninety degree. यानी वाटलेस धारा तभी प्रवाहित होगी, यानी वाटलेस धारा तभी प्रवाहित होगी जब वोल्टेज और धारा के बीच का जो कलांतर हो वो कितना डिग्री के बराबर हो, 90 डिग्री के बराबर हो। अब जरा देख सकते हैं कि क्वेश्चन में सिचुएशन दिया है कि धारा जो है वोल्टेज के साथ फाई कलाकोण पे है, फाई कलांतर है दोनों के बीच का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे धारा का दो घटक हो जाएगा, एक तो वोल्टेज के दिशा में आई कॉस फाई, आप जानते हैं कि जिधर एंगल बनता है उधर का घटक I cos phi cos phi होता है, और एक इसके लंबवत घटक हो जाएगा जिसका वैल्यू होगा आई साइन फाई। तो धारा का वह घटक जो वोल्टेज के साथ 90 डिग्री पर होगा वही कौन सा धारा प्रवाहित कराएगा, वाटलेस धारा। तो आप देख सकते हैं वोल्टेज भी के लंबवत डिग्री पे, वोल्टेज भी के लंबवत दिशा में कौन सा धारा का घटक है, तो आई साइन फाई। और यही जो नब्बे डिग्री पर जो घटक होगा वोल्टेज से, यही वोल्टेज से नब्बे डिग्री पर का धारा का घटक वाटहीन धारा का घटक होगा। तो आप देख सकते हैं सही जवाब सी नंबर होगा आई साइन फाई। अब हम लोग बात करेंगे 28 नंबर क्वेश्चन पे। कहता है स्थिर विभवांतर पर किसी विद्युत परिपथ का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो उत्पन्न ऊष्मा का मान होगा। हम लोग किसी चालक से धारा बहने के कारण उत्पन्न ऊष्मा का फॉर्मूला पढ़े H is equal to V square by R into T. लेकिन कहता है लेकिन कहता है कि यदि प्रतिरोध को आधा कर दिया जाए तो V square by R by two हो जाएगा इंटू टी। तो आर बाई टू है तो ये उलट के गुना हो जाएगा तो टू बाई आर हो जाएगा into V square into T. तो ये हो जाएगा V square R into T, यहाँ पे टू पहले आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं पहले से कितनी ऊष्मा उत्पन्न हो रही थी, V square by R into T, यहाँ पर भी है V square by R into T, लेकिन पहले टू लगा हुआ है, यानी पहले वाली जो ऊष्मा थी उसकी अब दोगुना ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न होगी। तो सही जवाब होगा बी नंबर, दुगुना। उनतीस नंबर क्वेश्चन कहता है प्रत्यावर्ती धारा के वर्गमूल माध्य मान और शिखर मान का अनुपात होता है। हम लोग पढ़े हुए हैं कि I R M S is equal to I naught by root two होता है। तो हमसे पूछा गया है कि वर्गमूल माध्य मान यानी आर एम एस मान और शिखर मान का अनुपात यानी I R M S by I naught, R M S और शिखर मान का अनुपात is equal to one by root two. तो सही जवाब वन बाई रूट टू होगा, जो कि बी नंबर जवाब जो है सही है।
तीस नंबर क्वेश्चन कहता है लेमडा तरंग दैर्ध्य वाले फोटोन की ऊर्जा होती है। हम लोग फोटोन की ऊर्जा का फॉर्मूला पढ़े हुए E is equal to H nu, जहाँ पे न्यू आवृत्ति है। एक फॉर्मूला हम लोग पढ़े हुए V is equal to N lambda, V वेग है, एन आवृत्ति है, एन लेमडा जो है तरंग दैर्ध्य है। विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो वेग होता है उसको सी से सूचित किया जाता है और फ्रीक्वेंसी को एन से ना सूचित कर कर न्यू से सूचित किया जाता है और लेमडा। तो आप देख सकते हैं न्यू इज इक्वल टू हो जाएगा सी बाई लेमडा। तो ऊर्जा के इस फॉर्मूला में एच और न्यू के जगह पे हम लोग डाल देंगे सी बाई लेमडा, तो ऊर्जा का सूत्र हो जाएगा एस सी बाई लेमडा। तो आप देख सकते हैं सही जवाब होगा B number S C by lambda. अब हम लोग बात करेंगे इकतीस नंबर क्वेश्चन पे। कहता है एक तार में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, यदि इलेक्ट्रॉन का आवेश एक दशमलव छः गुने दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम हो तो प्रति सेकंड तार में प्रवाहित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताएं। आप देख सकते हैं धारा बराबर है वन एम्पियर। एम्पियर कहा जाता है कुलाम पर सेकंड को, यानी प्रति सेकंड प्रत्येक एक सेकंड में कितना कुलाम आवेश प्रवाहित हो रहा है, वन कुलाम। तो Q is equal to हो गया वन कुलाम। कहता है इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो है वन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम है। हमसे पूछा गया है कितने इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे, तो हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े हुए Q is equal to N E. तो बताइए एन इज इक्वल टू हो जाएगा Q by E। तो आप जानते हैं कि Q के जगह पे वन कुलाम दिया हुआ है और E के जगह पे है वन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर माइनस उन्नीस। तो ये जब आप सॉल्व करेंगे तो आंसर जो है इसका आएगा छः दशमलव दो पाँच गुने दस के पावर अट्ठारह। ये जब सॉल्व करेंगे तो, तो सही जवाब इसका होगा बी नंबर। बी नंबर जवाब जो है सही जवाब होगा। कहता है बत्तीस नंबर क्वेश्चन कि 100 वोल्ट तक आवेशित करने पर एक संधारित्र की संचित ऊर्जा एक जूल हो जाती है, तो संधारित्र की धारिता निकालें। आप संधारित्र के ऊर्जा का फॉर्मूला पढ़े हैं one by two C V square, ये सेकंड चैप्टर में हम लोग पढ़े थे। इसकी ऊर्जा वन जूल है, आप देख सकते हैं वन बाई टू, और इसका धारिता हमसे पूछा गया, धारिता नहीं दिया हुआ है सी, या वोल्टेज जो है कहता है सौ वोल्ट, तो सौ वोल्ट का स्क्वायर करेंगे तो दस के पावर चार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इधर दो आएगा तो दो अब इज इक्वल टू सी गुने दस के पावर चार, तो सी इज इक्वल टू हो जाएगा दो गुने दस के पावर माइनस चार। इतना फैराड जो है यहाँ पर इसका धारिता हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दो गुने दस के पावर माइनस चार, ए और बी दोनों ऑप्शन में दो गुने दस के पावर चार, दस के पावर चार दिया हुआ है, कहीं पे मिसप्रिंट है, जहाँ भी माइनस लगा होगा वही वाला आंसर सही होगा। दो गुने दस के पावर माइनस चार जिस आंसर में हो वो सही आंसर होगा। तो हम लोग बी में मानते हैं कि मिसप्रिंट होगा, इसलिए बी पे हम लोग क्लिक कर रहे हैं।
तैंतीस नंबर क्वेश्चन पे बात करते हैं, पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है। आप जानते हैं कि पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर चुंबकीय बल रेखाएं ऐसे यहाँ पे नॉर्थ से ऐसे निकलती हैं और साउथ में ऐसे प्रवेश करती हैं यहाँ पे। तो क्षैतिज के साथ चुंबकीय क्षेत्र जो कोण बनाता है उसी को नमन कोण कहते हैं। आप देख सकते हैं ध्रुवों के पास यह कोण कितने डिग्री के बराबर है, delta is equal to ninety degree. यहाँ पर भी delta is equal to ninety degree. तब जबकि विषुवत रेखा के पास यह कोण जो है क्षैतिज के साथ delta is equal to zero degree होता है। तो हमसे पूछा गया ध्रुवों के पास नमन कोण कितना होता है, तो पृथ्वी के जो उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव है वहाँ पे पृथ्वी के चुंबकत्व का चुंबकीय क्षेत्र का नमन कोण क्षैतिज दिशा के साथ बना कोण 90 डिग्री होता है। तो इसलिए सी पर हम लोग क्लिक करेंगे। हमसे पूछा है नंद गेट का बुलियन फार्मूला। आप लोग एंड गेट का बुलियन फार्मूला पढ़े हैं, हम लोग एंड गेट का बुलियन फार्मूला पढ़े हैं। एंड गेट का boolean formula y is equal to A dot B होता है, एंड गेट का बुलियन फार्मूला। यहाँ पे हमसे एंड गेट का नहीं बल्कि नंद गेट का पूछा गया है। तो नंद गेट का मतलब हुआ एंड गेट का निगेटिव गेट या इनवर्स गेट, तो ए डॉट बी पे इनवर्स हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं सही जवाब होगा D number, y is equal to A dot B का इनवर्स। पैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछता कहता है कि पृथ्वी के किसी स्थान पर टीवी प्रेषण टावर की ऊंचाई 245 मीटर है, जितनी अधिकतम दूरी पर इस टावर का प्रसारण पहुंचेगा वह है। आप लोग जानते हैं कि हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े हैं कि अगर पृथ्वी हो, इससे एच ऊंचाई का कोई टावर हो तो ये कितनी दूरी तक ट्रांसमिशन कर सकता है, इसका फॉर्मूला हम लोग पढ़े हुए D is equal to root under two R H. किसी टावर से अधिकतम दूरी तक किए गए प्रसारण की दूरी का फॉर्मूला है root under two R H, जहाँ पे टू और यहाँ पे आर जो है पृथ्वी का त्रिज्या है, तो ये हो जाएगा छः दशमलव चार गुने दस के पावर छः। एच का वैल्यू आप जानते हैं कि दिया हुआ है यहाँ पे 245 मीटर, तो आप देख सकते हैं 245 में 2 से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 490 और गुने छः दशमलव चार और गुने दस के पावर छः। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको हम लोग लिख सकते हैं उनचास आई जीरो है तो छः दशमलव चार चौंसठ हो जाएगा और गुने दस के पावर छः, तो इसका वर्गमूल उनचास का सात, चौंसठ का आठ, दस के पावर छः का दस के पावर तीन, तो आठ सत्ते छप्पन हज़ार मीटर हो जाएगा ये। लेकिन जब किलोमीटर में बदलेंगे, एक हज़ार से भाग देंगे तो ये छप्पन किलोमीटर हो जाएगा। तो कहाँ तक इसका प्रसारण पहुँचेगा, उसका सही जवाब होगा सी, जो कि छप्पन किलोमीटर है।
तो आज के वीडियो में इतना ही। हमने आपको bihar board के 2019 के सभी 35 ऑब्जेक्टिव का व्याख्या सहित उत्तर दिया। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में किसी नए जानकारी के साथ। अगर पहली बार चैनल पे हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपके बोर्ड परीक्षा संबंधी और भी हम जानकारी आपके तक पहुंचाते रहें।